हेलो फ्रेंड्स, तो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे और मज़े से होंगे। तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ गोंद के लड्डू। तो सर्दियाँ शुरू होने वाली है, तो इसलिए मैं आपके लिए लाई हूँ गोंद के लड्डू। सर्दियों में इसको बना के स्टोर कर लो और खाओ, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये लड्डू, गोंद के लड्डू। इससे कमर दर्द, सर्वाइकल वगैरह सब सही हो जाता है। सर्वाइकल में खाली गोंद को आप घी में तल के खाओ मिश्री के साथ, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं कि हमने कैसे बनाया है ये। तो देखिए ये मैंने गोंद लिया है, ये देख सकते हैं आप। ये किसी भी स्टोर में आराम से मिल जाता है, पंसारी की दुकान में तो ये मिल ही जाता है, कहीं और ना मिले तो। ये कुछ बादाम लिया है मैंने, ये सफ़ेद मिर्च है, ये देखिए। इसे भी इस लड्डू में डाल के खाते से तीखापन आता है लड्डू में। काजू, किशमिश, नारियल, मखाना। ये हमने घी लिया है, अगर ज़रूरत और पड़े तो हम और घी ले लेंगे। अब हम गैस पर कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें हम दो चम्मच भर के घी डालेंगे। घी को हम मेल्ट होने देंगे। तो घी जैसे ही मेल्ट हो जाए हम गोंद थोड़ा थोड़ा करके तलेंगे। एक साथ नहीं डालना हमें गोंद को, वरना ये फूलेगी नहीं, अंदर से कच्ची रह जाएगी, ये दांत में फिर चिपकेगी। तो इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके ही गोंद को तलेंगे। देखिए कितना बड़ा बड़ा हो गया ये, आप देख सकते हैं। फूल के बिल्कुल खिल जाता है गोंद अंदर से, देखो। तो देखिए हो चुका है ये, मैं इसे एक बर्तन में निकाल लूँगी। तो सभी गोंद को मैंने निकाल लिया, जो बचा हुआ गोंद है उसे भी हम तल लेंगे। तो देखिए ये भी मैंने तल लिया, ये भी निकाल लिया। अब एक चम्मच घी और डाल रही हूँ मैं इसमें। अब ये बादाम है, उसे भी हम तलेंगे। हमारे गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम ही रहे। ये काजू भी मैंने यहीं पे डाल दिया है। सबका रंग चेंज होने तक हम इसे तलेंगे। जब तक हम ये तल रहे हैं, मैं गोंद को यहाँ पे एक गिलास की हेल्प से चूर लेती हूँ। देखिए बहुत ही ईजिली ये चूर हो जाता है। तो इसी तरीके से मैं सबको चूर लूँगी। इधर मेरे बादाम और काजू भी हो गए हैं रोस्ट, तो इसे भी मैं एक बर्तन में निकाल लेती हूँ। गोंद को हम मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हैं, पर ये क्या होता है उसमें चिपक जाता है। ये गिलास से बहुत ही ईजिली हो जाता है, इसलिए मैंने गिलास से कर दिया उसे। तो ये भी मेरा हो गया, मैं इसे भी निकाल ली हूँ। अब हम मखाने डाल के भून लेंगे। घी हम बीच बीच में डालते रहेंगे, जहाँ ज़रूरत पड़ेगा हम घी का भी इस्तेमाल करते रहेंगे। तो सभी मखाने को भून लूँगी रंग चेंज होने तक। देखिए हमारे मखाने भी हो चुके हैं, इसे भी निकाल लेती हूँ अब। अब उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा घी और डालकर किशमिश को भी तल लेंगे।
किशमिश को डालते ही पहचान ये है कि वो फूल जाती देखिए कैसे फूल गया ये सारी किशमिश। हमारा किशमिश भी हो चुका है तो इसको भी मैं निकाल लूँगी। देखिए कैसे फूल चुके हैं पूरे। तब इसे भी एक बर्तन में निकाल लेंगे। और उसी घी में मैं नारियल को कद्दूकस कर ली हूँ, इसको इसमें फ्राई कर लूँगी। कलर चेंज होने तक मैं भून लूँगी इसे भी। तो नारियल भी रेडी है, अब इसको भी हम निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में थोड़ा घी और डालेंगे। घी गर्म होने पर ये गेहूं का आटा है, हम इसे डाल के भून देंगे इसमें। ये लड्डू बनाने के लिए ध्यान रहे कि सारे ड्राई फ्रूट को हम घी में ही तलेंगे। तल के बनाने से बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है लड्डू। और ये लड्डू जो न्यू न्यू मदर बनती है उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये। तो घी थोड़ा और डालूंगी मैं, घी कम लग रहा है मुझे। और लड्डू बनाने का पूरा प्रोसेस देसी घी में ही होगा। हम इसमें ऑयल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे, वरना हमारा लड्डू ख़राब हो जाएगा। तो आटे को भी कलर चेंज होने तक भूनेंगे। अब आटा भी भुन चुका है, इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। देखिए सौंधी सौंधी खुशबू भी आने लग गई है। अब उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और ये गुड़ डाल देंगे। हम ये लड्डू बनाने के लिए गुड़ का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहे तो इसमें चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, चीनी को पीस के इसमें डाल सकते हो, लड्डू बन जाएगा। पर उससे ज़्यादा फ़ायदेमंद गुड़ में है। गुड़ गर्म होता है और ऐसे टाइम पे हमें गुड़ खाना ही चाहिए। जो नई नई मदर बनती हैं उनको गुड़ बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद करता है, गर्म होता है ये। लड्डू में मिठास आप अपने हिसाब से रखें जैसा आपको पसंद हो, पर लड्डू मीठा रहेगा तो ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। गुड़ की हमें एक तार वाली चाशनी बनानी है। और हाँ, आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों पे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए बात करते करते हमारी चाशनी भी तैयार हो चुकी है। तो हम गैस को करेंगे ऑफ और करेंगे चाशनी को चेक कि एक तार की है कि नहीं है। तो हम हाथ की हेल्प से करेंगे चेक। ये देखिए हाथ में थोड़ा सा लेके इस तरीके से चेक करेंगे तो ये तार बन रहा है। बस एक तार की चाशनी चाहिए हमें। ये देखिए मैंने जो सारे ड्राई फ्रूट भून के रखे थे उसे मैंने दरदरा ग्राइंड कर लिया है। हमें ड्राई फ्रूट को दरदरा ही ग्राइंड करना था और आप भी दरदरा ही रखें, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है हमारे लड्डू में। तो मैंने एक बड़े से बर्तन में आटे को रख लिया है। उसमें सबसे पहले मैं गोंद डाल रही हूँ, ये नारियल डालूंगी, ये किशमिश, किशमिश को हमने साबुत ही रखा है। अब सभी ड्राई फ्रूट को हम भुने हुए आटे में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
अब ये जो सफ़ेद मिर्च थी, हम इसे मिक्सी में पीस के डाल देंगे। सफ़ेद मिर्च को हम बिल्कुल बारीक करके पीस के डालेंगे मिक्सी में, ताकि हमारे लड्डू में इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया से आए। कूट के डालेंगे तो वैसे स्वाद नहीं आएगा। अब हम सभी को हाथों की हेल्प से मिला लेंगे। देखिए, सभी को मैंने मिला लिया है। अब हम इसमें धीरे धीरे चाशनी डालेंगे। चाशनी डाल के भी हम इसे मिलाएंगे। चाशनी को थोड़ा थोड़ा करके ही डालें, क्योंकि चाशनी बिल्कुल गर्म है और चाशनी को हमें गरम गरम ही डालना है, तभी हमारी लड्डू बंधेगी। अब इसे हम हल्के हाथों से मिलाएंगे। आटा को ध्यान से मिलाना है क्योंकि चाशनी गर्म है। अगर ये आपसे हाथ से ना हो तो ये काम आप चम्मच की हेल्प से भी कर सकते हैं। मैं भी बहुत आराम आराम से करूँ, मेरा भी हाथ जल रहा है यहाँ पे, पर हाथ से ये सही से मिल पाएगा। तो देखिए मैंने सभी को मिला लिया है। अब मैं इसके लड्डू बांधूंगी जल्दी जल्दी। हमें गरम गरम में ही लड्डू बांधना है, ठंडा होने के बाद लड्डू बंधेगी नहीं। यहाँ पे हमें थोड़ा तेज़ी से हाथ चलाना होगा, तभी हमारे सारे लड्डू बंध पाएंगे। आप चाहे तो दोनों हाथों की हेल्प से बना सकते हैं लड्डू। ये लड्डू आप अपने बच्चों को भी दोगे तो बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये सर्दियों में। इस लड्डू से बच्चों का भी दिमाग बहुत तेज़ होता है। ये लड्डू सभी उम्र के लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये सभी को बहुत फ़ायदा करेगा। तो हम जल्दी जल्दी लड्डू बना लेंगे। ये देखिए, साइज आप लड्डू का अपने हिसाब से ही रखिए। तो देखिए मेरे इतने लड्डू बन के तैयार हुए हैं, आप देख सकते हैं।
दिखाती हूँ।
देखिए मैं आपको लड्डू दिखाती हूँ। ये देखिए कितना टेस्टी लग रहा है ये। ये सारे ड्राई फ्रूट ही दिख रहे हैं। किशमिश भी मैंने साबुत रखा था किशमिश को, ये भी दिख रहा है।